नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, वंदे मातरम। प्रिय प्रतिभागियों, आप लोगों के लिए एक बेहद ही खुशखबरी है। आप जैसे कि जानते हैं कि जो युवा हैं वे काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे थे भर्ती को लेकर, और उसमें से पुलिस भर्ती को लेकर काफ़ी इंतज़ार चल रही थी। और उसमें से पुलिस भर्ती में एक आपका सेक्शन है home guard पुलिस भर्ती। तो home guard पुलिस भर्ती को लेकर 2000 से ज़्यादा पोस्ट आ रही है। लगभग आप देखेंगे तो 2215 पोस्ट आ रही है। और ये पोस्ट जो है जल्द ही इसके लिए सीजी व्यापम के द्वारा एग्ज़ाम होने वाला है, बाकायदा रिटर्न एग्ज़ाम होगा। तो इसके बारे में हम जानेंगे कि किस तरीके से एग्ज़ाम होगा। तो इससे पहले जितने ही प्रतिभागी हमें देख रहे हैं, सबसे पहले तो हमारा यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल में आपको जो है विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं की जो है जानकारी आपको दी जाएगी। राज्य सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा जो विभिन्न परीक्षाएं होती हैं उनकी जानकारी के लिए, उनकी तैयारी के लिए ये साध्य PSC ACADEMY का प्लेटफॉर्म आपके लिए अवेलेबल है। घर बैठे आप इससे जुड़कर विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी भी कर सकते हैं। इसके लिए हमारे SADHYA PSC ACADEMY का मोबाइल ऐप भी अवेलेबल है। तो चलते हैं विशेष जानकारी में। आज का जो सेक्शन है home guard पुलिस भर्ती। कुछ दिनों पहले ही आ, आपका जो सी जी सी एम ओ का जो वेबसाइट है और सोशल मीडिया है उसमें जो है पोस्ट किया गया था गवर्नमेंट के द्वारा। उसमें लिखा गया था छत्तीसगढ़ के युवाओं के लिए सुनहरा अवसर, जिसमें लिखा था सरकारी नौकरी के सपने को हकीकत में बदले बाईस सौ पंद्रह लगभग दो हज़ार दो सौ पंद्रह नगर सैनिक पदों की जल्द होगी भर्ती। और इस भर्ती को कौन करेगा? सीजी व्यापम एग्जाम के द्वारा होगा। तो ये सीजी व्यापम एग्जाम के द्वारा आयोजित होगी परीक्षा। हमारे माननीय मुख्य मुख्यमंत्री आप जान रहे हैं सीएम विष्णु साय के द्वारा ये बातें जो है उजागर हुई है। और इसको फिर तुरंत कुछ दिनों बाद पेपर में भी जो है छापा गया, पेपर में जो प्रकाशित हुआ। आप देखेंगे home guard भर्ती के लिए व्यापम से होगी लिखित परीक्षा, फिजिकल टेस्ट 50% पाने वालों को मिलेगा मौका। आप जानते हैं कि पुलिस भर्ती है, मतलब यहाँ पर फिजिकल टेस्ट होना अनिवार्य है। तो यहाँ पर ये जो एग्ज़ाम है फिजिकल टेस्ट के साथ साथ लिखित परीक्षा के माध्यम से ये एग्ज़ाम जो है संचालित होने वाला है। इसमें आप देखेंगे प्रदेश में नगर सैनिकों के 1215 पदों पर होगी भर्ती। पिछले दिनों मंगाए गए थे आवेदन। इसके लिए फॉर्म भरने की प्रक्रिया जो है वो लगभग हो चुकी है। अब जो है मेन काम बच गया है वो है आपका लिखित परीक्षा। और 50% अगर आपको फिजिकल निकालना है तो 50% आपको पास होना होगा। तो फिजिकल के लिए 50%। तो इसको मैं आप लोगों को थोड़ा सा सरल तरीके से समझाना चाहूँगा कि आपका जो home guard का एग्ज़ाम होने वाला है, सबसे पहली बात तो ये है कि ये दो तरीके से होगा, एक फिजिकल होगा और दूसरा आपका लिखित होगा। फिजिकल में आपका 100 अंक का प्रश्न होगा, अर्थात 100 अंकों का होगा, ये ध्यान रखना, जिसमें आपको समझना होगा ये आपका फिजिकल, ध्यान दीजिएगा प्रतिभागी, परीक्षा जो होगी home guard की वो दो चरणों में होगी, अर्थात पहला जो है शारीरिक परीक्षा या फिजिकल टेस्ट कह सकते हो, शारीरिक दक्षता या शारीरिक परीक्षा, और दूसरा जो चरण है लिखित परीक्षा। दोनों का वेटेज जो है समान रखा गया है, आप ध्यान दीजिएगा। इसके लिए व्यापम ने 100 अंक निर्धारित कर दिए हैं, इसके लिए भी 100 अंक निर्धारित कर दिए हैं। आपको थोड़ा सा समझना होगा यहाँ पर कि ये जो दोनों परीक्षाएं होंगी 100-100 अंक के बराबर तो है, पर अगर आपको क्वालिफाई होना है, क्वालिफाई पास होना है, तो पास होने के लिए शारीरिक परीक्षा में कम से कम 50 अंक लाने हैं, या फिर कह सकते हो 50%, 100 में 50, और एक है दायरा 40% या 40 अंक, 50% या 50 अंक। तो 100 अंकों का है, तो 100 अंक में जो 50% या 50 अंक प्राप्त करेंगे वो क्वालिफाई होंगे। ये निर्धारित किया गया है अरिजर्व के लिए। अनारक्षित वर्ग के लिए जो है 50% अंक जरूरी है 100 में से, या 50% कह सकते हो। लेकिन यदि आप एसटी कैटेगरी से हैं या एससी कैटेगरी से हैं या फिर ओबीसी जो नॉन क्रिमिनल बोलते हैं, या फिर जो दिव्यांग वर्ग है, हालांकि दिव्यांग का इसमें मामला नहीं रहेगा, पुलिस है, ठीक है, फिजिकल है, तो यहाँ पर basically ST SC OBC non creamy layer ध्यान रखना, इनके लिए 40% जो है निर्धारित है, तो इनको 10% के लगभग छूट दी जा रही है। आप जब शारीरिक दक्षता परीक्षा में पास हो जाते हैं, क्वालिफाई करते हैं, तो फिर आपको ताबड़तोड़ तरीके से भिड़ना होगा किसके लिए, लिखित परीक्षा के लिए। लिखित परीक्षा का जो एग्ज़ाम होगा ये व्यापम लेगा, और इस व्यापम के तत्वाधान में जब परीक्षा होगा, लिखित परीक्षा कितने अंकों का ध्यान रखेंगे सभी प्रतिभागी, तैयारी करेंगे तो 100 अंकों का होगा। इसमें कौन से सब्जेक्ट के प्रश्न आएंगे ये आपके सवाल रहेंगे, क्या होगा सिलेबस। तो आपको बता दूं जिस तरीके से जानकारी हमको मिली है सूत्रों से, तो सूत्रों से जो जानकारी मिली है इसमें बेसिकली सामान्य ज्ञान पूछा जाएगा छत्तीसगढ़ का और कुछ भारत का। सामान्य ज्ञान कहाँ का, छत्तीसगढ़ और भारत का सामान्य ज्ञान, और साथ में गणित, यहाँ पर गणित। ये दो खास सेक्टर है जहाँ से सवाल पूछे जाएंगे। इसका जो है व्यापम के माध्यम से 100 अंकों के प्रश्न पूछे जाएंगे। अभी तक जो सूत्रों से जानकारी मिली है उसमें सामान्य ज्ञान छत्तीसगढ़ का, सामान्य ज्ञान भारत का और गणित। तो इसकी तैयारी आपको अच्छे से करनी होगी, क्योंकि अक्सर क्या होता है, क्योंकि ये एग्ज़ाम आपको पता होना चाहिए कि लगभग ये एग्ज़ाम में जो 10वीं पास कैंडिडेट है या फिर बारहवीं पास जो कैंडिडेट है उन सब के लिए ये एग्ज़ाम है। तो दसवीं बारहवीं पास जो रहते हैं कैंडिडेट, उनका कहीं ना कहीं जो पकड़ होती है दसवीं बारहवीं के बाद जो है मैथ्स वैथ्स पढ़ाई वढ़ाई में थोड़ा सा छूट जाता है, फिजिकल पे ज़्यादा फोकस रहता है, तो उन लोगों को जो है बेहतर तैयारी करना बहुत ज़रूरी है। कंपटीशन होगा, ऐसा नहीं कि नहीं होगा, क्योंकि इसमें अच्छे अच्छे पढ़े लिखे लोग भी, धुरंधर लोग भी इस एग्ज़ाम से होकर गुजरेंगे, तो उनसे आपकी जब टक्कर होगी तो आपको अच्छे से तैयारी करना होगा। तो इसके लिए संस्थान के द्वारा, हमारे पूरे विशेषज्ञों की टीम के द्वारा जो है ऑनलाइन कक्षाएं होंगी, ऑफलाइन कक्षाएं होंगी। खासकर ऑनलाइन में सबसे बड़ा अच्छा फ़ायदा ये है कि आप घर बैठे अपने हिसाब से कभी भी देख के तैयारी कर सकते हो। जैसे कि हमको इम्पोर्टेंस ये है कि शारीरिक दक्षता, लेकिन एक अच्छी बात है कि ये एग्ज़ाम हो जाएगा, उसके बाद तुमको केवल केवल क्या करना है, लिखित परीक्षा की तैयारी करनी है। तो इसके लिए आप घर बैठे बाकायदा मोबाइल ऐप डाउनलोड करिए, साध्य PSC ACADEMY का हाथों में रहेगा, आप घर बैठे लाइव क्लास अटेंड कर सकते हैं। तो इसके लिए जो है क्लासेस होने वाली है, इसके लिए संस्थान के जो हेल्पलाइन नंबर है उन पर आपको संपर्क करना होगा। एक खास जानकारी बोनस को लेकर खास में बात हुई है, बीस अंक बोनस को लेकर निर्धारित है। ये अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से, जैसे कई लोग एनसीसी में रहते हैं तो उनको पाँच अंक मिलेगा, कोई लोग खेल कूद खेले रहते हैं तो राष्ट्रीय स्तर पर तो उनको पाँच अंक, तो इस टाइप से कुछ कुछ यहाँ पर बोनस अंकों की भी सुविधा है। प्रॉपर जब नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें आपको दे दिया जाएगा। अब यहाँ पर एक सवाल आता है कि आप लोग का जो मेरिट लिस्ट कैसे जारी होगा, तो शारीरिक दक्षता और लिखित परीक्षा दोनों के अंक को क्या किया जाएगा, दोनों को जोड़ा जाएगा, दोनों को जोड़ा जाएगा। मतलब जो मेरिट लिस्ट तैयार होगा वो आउट ऑफ 200 में से दोनों पेपर में से आपको जो है जो अच्छे अंक लाएंगे वहाँ से होगा। अगर मान लो इसमें कुछ संशोधन होगा तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से आप पढ़कर आप लोग को तुरंत बता भी दिया जाएगा। इसके लिए आप लोग निश्चिंत रहिएगा, हमारे टेलीग्राम चैनल से आप लोग जुड़े रहेंगे। तो आप लोगों के लिए खुशखबरी है, इस खुशखबरी को सफल बनाने के लिए आप लोगों को अभी से भिड़ना होगा, थोड़ा भी देरी नहीं करना है, क्योंकि सामने जो है पुलिस भर्ती का भी एग्ज़ाम है, फॉरेस्ट guard का एग्ज़ाम तो आप देख रहे हैं बाईस सितंबर को निर्धारित हो चुका है, मतलब बैक टू बैक भर्तियां होने वाली हैं पुलिस भर्तियों को लेकर। तो आप जब तैयारी करेंगे इस परीक्षा का तो यहाँ पर आने वाले परीक्षाओं के लिए भी आपके लिए काम आएगा। एक इसमें खुशी की बात है कि लड़कियां, लड़कियों को लेकर home guard में काफ़ी ज़्यादा तवज्जो दिया गया है इस एग्ज़ाम में, इस पोस्ट में। तो मैं चाहूँगा कि जिन लड़कियों का रुझान पुलिस बनने का है, गांव में पढ़ी लिखी लड़कियां रहती है, उनका फिजिकल फिटनेस भी बड़ा अच्छा रहता है, तो वो लोग home guard की तैयारी कर सकते हैं। उनके लिए संस्थान द्वारा फिजिकल के लिए हमारे संस्थान में निःशुल्क तैयारी भी कराया जा रहा है। भनपुर में जो है भूतपूर्व सैनिकों के द्वारा निःशुल्क है, और वैसे ही यहाँ पर जो रिटर्न है इसकी क्लासेज जो है हमारे संस्थान के द्वारा अवेलेबल है। तो आप लोग जल्दी से तैयार हो जाइए। नगर सैनिक अर्थात home guard, इसके साथ साथ संस्थान में पुलिस भर्ती, अभी कुछ दिनों बाद जो है आबकारी जो पुलिस भर्ती उसका भी एग्ज़ाम होने वाला है। तो ये सारे जो भर्तियां हैं एक के बाद एक सिलसिलेवार होगी, तो आपको तैयारी में लगे रहना है, ठीक है साथियों। तो ये जानकारी आप लोगों को पसंद आया होगा तो अधिक से अधिक लोगों में साझा करिएगा और उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारियों के माध्यम से आप जो है तुरंत लग जाएंगे अपने तैयारी में। तो wish you all the best, like share subscribe जरूर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, वंदे मातरम। ओके।